एलो एब्रिवन मैं विकास चलिए हिंदी व्याकरण में सुरुआत करेंगे आपका जो टॉपिक चल रहा है चंद उसी क्रम में आपके जो मात्रिक चंद थे वो समाप्त हुए थे अब हम देखते हैं वर्डिक चंद क्या होते हैं और कौन कौन से होते हैं चलिए देखते हैं वर्डिक चंद सबसे पहले समझते हैं वर्डिक चंद कहते किसे हैं तो वर्डों की गड़ना पर आधारित जो चंद होता है उसे हम वर्डिक चंद कहते हैं क्लियर हुआ वर्डों की गड़ना ही नहीं, वर्डों की गड़ना की जाती है, पता लगा जाता है, कि यहाँ पर कौन सा छंद होगा, इन्हें समझने से पहले, सबसे पहले हमें एक चीज समझनी होगी, कि गड़ किसे कहते हैं, सबसे पहले बात आती है, गड़, ठीक है, तीन वर्डों का जो समू ह होता है वो क्या कहलाता है आपका गड कहलाता है गड कितने होते हैं आपके आठ होते हैं गडों की संख्या कितनी होते हैं आठ होते हैं एक फॉर्मूला होता है ऐसे हम पता करेंगे कौन-कौन से गड होते हैं ठीक है या माता राजुभानस लगा ठीक है या माता राजुभानस लगा अब देखते हैं या से आपका हो जाएगा यगड़ मा से आपका हो जाएगा मगड़ इसी प्रकार तासे तगड़ है और इधर आपका राज से हो जाएगा रगड़ जासे हो जाएगा आपका जगड़ हो जाएगा भासे भगड हो जाएगा नासे आपका नगड हो जाएगा एक दो तीन चार पांच है साथ और आपका सा से हो जाएगा सगड ठीक है तो कुल आपके गड़ों की जो संख्या होती है वो कितनी होती है आठ गड होते है और तीन वरण के समुह को क्या कहते है, गड़ कहते है अब इनकी जो मानतरा होती है वो हम कैसे गिनैंगी, चलीए देखते है इससे मानतरा ही गिनैंगे यगड़ में एक दो दो यह मानतरा होती है आंगे देखते हैं फिर क्या है मगड तो मा से दो तीन तीन वर्ड कॉमा ले लो तो मा ता रण तो इसमें मगड में है دो दो ठीक आंगे देखेंगे उसी क्रम में फिर है तगड ता से अब देखो तीन तो ता रा और जा हो जाएगा ठीक और इसी में अगर हम रगड से देखेंगे तो रा से करके देख लो तो रा जा भा यानी दो एक दो इतनी मांत्रा है रगड में होती है आंगे देखेंगे जगड में तो जा से देखेंगे जा से लेके तीन वर्ड तो एक, दो, एक, एक, दो, एक, जगड में हो गया अब यहीं पर हम देखेंगे, आगे जगड हो गया आपका क्या रहा गया भगड, भगड देखो भगड में दो, एक, एक, दो, एक, एक, भगड है अब नगड़ देखते हैं नगड़ में क्या है नगड़ में तीन देख लो नगड़ में एक दो ओ स्वरी एक एक और एक और इसी परिकार सगड़ में एक एक दो तो आपके खुल आपके आठ गड़ होते हैं और यह आपकी मात्रा हैं अब कैसे पता गरते हैं से मानू लिखा हुआ है राजेस मैंने कहा बताईए राजेस में कौन सा गड़ है राजेस में कौन सा गड़ है तो क्या गड़ेंगे सबसे पहले इसकी मात्राइं की नहीं मात्राइं की नहीं राजेस अब दो दो एक अब दो दो एक जो मात्रा है किसमें है दो दो एक किसमे है तगर तो राजिस में क्या हो जाएगा आपका तगर है किलियर हुआ ठीक है आँगे देखते हैं एक और देख लेते हैं इसी प्रकार दादा जी दादा जी में देखिए पताई कौन सा अगर है तो दादा जी सबसे पहले मातरा थेंगा नो तो 2 दो और 2 किसमे आपनी है मगड में तो दादाजी में कौन सा गड है मगड है अब आप पता कर लेंगे गड कितने होते हैं तो गड की संख्या जो गोती है वो आपकी 8 होती है और यह गड, मगड, तगड, रगड, जगड, भगड, नगड और सगड कुल आठगड होते हैं और अचका सूत्र जो होता है निकालने का या माता राजभानश लगा चली अब आँगे देखते हैं वर्डिक्षंद में आपका सबसे पहला है इंद्रुबज्ज्रा इंद्रुबज्ज्रा की पहँचान क्या होती है इसमें वर्डों की संख्या ग्यारे होती है यानि कुल वर्ड कितने होते हैं ग्यारे वर्ड होते हैं जिसमें दो तगड एक जगड और अंत में दो गुरु वर्ड आते हैं दुरुद्विलंबित छंद का उधारण समझते हैं जो मैं नया ग्रंथ विलोकता हूँ सबसे पहले इसमें क्या देखेंगे वरणों की संख्या देखेंगे वरणों संख्या कितनी है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस और ग्यार है यह नहीं आधा अच्छर नहीं गिनेंगे अब इनकी मांतरा है देखते हो गड़ कौन-कौन से है तो दो, दो, न, या, ग्रंथ, विलोकता हूँ अब क्या कहा गया है कि दो तगड है एक जगड है अब दो तगड, तगड में कितनी मांतरा है दो, एक, एक तो दो, एक, एक, एक तगड हो गया दो, दो, एक फिर से एक तगढ़ हो गया और एक आपका क्या है यहाँ पे जगढ़ है, जगढ़ में देखिए ठीक है, तो यह हो गया अंतमें दो गुरूवर्ड, क recycling हुआ तो इंद्रबज्जरा में क्या होता है, वरडों की संख्या कुल कितनी होती है ग्यारे होती है आपकी और दो तगड होते हैं गड़ों का जो क्रम होता है एक जगड होता है उन्त में दो गुरु वर्ड आते हैं अगला है आपका दूसरा है दृत विलंबित छंद इसमें क्या होता है इसमें कुल वर्ड कितने होते हैं ग्यारे होते हैं जिसमें एक नगड, दो भगड और एक रगड का किरम होता है, क्लियर हुआ, आपके कितने वर्ड होते हैं, वारे, ना जिसमें कुछ पौरस हो यहां, अभी और भी पंग्तियां होती हैं, लेकिन मैंने समझाने के लिए आपको केवल एक एक पंग्ति लिख दी है, ठीके, गि क्लियर है, बारे, आपके वर्ड तो हैं, अब देखते हैं, नगड, भगड और रगड हैं क्या, यहीं ना जिसमें कुछ पौरस हो यहां, आपका एक नगड है, भगड देखिए, एक भगड यह हो गया, दूसरा भगड यह हो गया, और अंत में एक रगड है, क्लियर है, ठ आगे देखते हैं नमबर तीसरा है आपका सवया चंद सवया चंद की पहँचान क्या होती है इसके प्रतिये के चरण में 22 से लेकर 26 वर्ड होते हैं बस इसकी यही पहँचान इसमें गड़ नहीं किने जाते हैं 22 से लेकर 26 वर्ड होते हैं 22 भी हो सकते हैं 23 भी हो सकते हैं 24 भी हो सकते हैं और 26 भी हो सकते हैं एक्जामपल लिखा हुआ है काज कि ये बढ़ देवन के तुम बीर महाप्रवु देखे विचारो चले गिंते हैं वर एक दो तीन चार पांच है साथ आठ नौ दस ग्यारे वारे तेरे चोदे पंदरे सोले सत्रे अठारे उननिस बीस इकिस वा वर्ड होने चाहिए तो आप अहाँ परावा क्या हो जाएगा सबया चंद नंबर चार वड़ेंगे नंबर चौथा है आपका मालिनी चंद मालिनी चंद की पेंचान क्या होती है इसमें कुल पंदरे वर्ड होते हैं तथा गड़ों का क्रम दो नगड एक भगड तथा दो यगड आते हैं ओधारण लिखा गड़ों धारण की जरीय समझेंगे पल पल जिसके में पंथ को देखती थी अब सबसे पहले हम वर्ड गिनेंगे वर्ड इसमें कितने हैं पंदरे हैं गया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यार है बार है तेर है चौद है पंदरे जैसा कि मैंने बताया कि आदा अच्छर नहीं गिनते हैं अब इनके हम गड़वी गिन लेते हैं पल पल जिसके में पंथ को देखती थी अब एक नगड आपका ये हो गया एक नगड आपका ये हो गया क्लियर है अब एक यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा नगड नगड में देखते हैं ओ सुरी भगड भगड में क्या होता है आपका दो एक एक होना चाहिए तो यहाँ पर आपका मांत्रा यहाँ आना चाहिए ठीक है यहाँ भी ऐसा ही है उसके बाद क्या है आपका दो यगड है एक आपका सुरी एक आपका अगर यह होगा, क्लियर है, चलिए अब नमबर पाँचमा देखते हैं, आपका लाष्ट चंद है वर्डिक चंद में, सालिनी चंद, इसमें क्या होता है, इसमें चार या साथ की यती पर कुल वर्डों की संख्या ग्यारे होती है, गडों का जो करम है, एक मगड है, दो आ रहे हैं, चलिए गिनते हैं मांतरा हैं, कैसी कैसी ठोकरें खा रहे हो, ठीक गिनिये, अब क्या गया है, कि इसमें एक मगड है, मगड में देखते हैं, मगड आपका कहा है, ये देखो रहा है, मगड, देखो मगड आ रहा है बाई, दो दो दो, उसके बाद क्या है, मगड के बाद आपका दो तगड है एक देखो आपका ये तगड हो गया और एक तगड आपका ये हो गया और अंत में दो गुरु वर्ड ये देखो अंत में दो गुरु वर्ड भी आ गए किलियर हुआ ठीक है जो आपका जो चंद टॉपिक है वो आपका यहीं पर समापत होता है तो जितने भी आपके मोश्ट चंद वन सकते थे वो मैंने आपको सभी करा दिये एक्जाम में अगर आप इतना ही पढ़ लेते हो तो इससे बाहर कोई भी आपका चंद से प्रसंद नहीं पूछा जाएगा मिलते हैं आपको अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद